हेलो बच्चों, आप सबका आपके अपने चैनल Govind Math Lectures में एक बार फिर से स्वागत है। तो प्रिय विद्यार्थियों, आज की इस क्लास में हम कक्षा 8 गणित विषय के workbook 2023-24 के कार्यपत्रक 6 को हल करना सीखेंगे। बच्चों, आपके गणित विषय के कार्यपत्रक 1 से लेकर 5 तक सभी को मैंने बहुत अच्छे से हल करा दिया है। वो सब क्लासेस आप चैनल की प्लेलिस्ट पर जाकर आराम से देख सकते हैं। बच्चों, आज के इस कार्यपत्रक 6 में हम हमारे दैनिक जीवन की समस्याओं को हल करने में जोड़ और जो घटाव है यानी जो बाकी है उसकी समझ को बना पाएंगे। यानी आज की इस क्लास में हम बच्चों सीखेंगे कि किस प्रकार हम अपने दैनिक जीवन में जोड़ और बाकी का उपयोग कर सकते हैं। ठीक है बच्चों, तो चलिए क्लास शुरू करते हैं। देखिए बच्चों, पहला प्रश्न आपके सामने दिया गया है, राकेश ने बाजार से 4590 रुपए की क्या खरीदी है? एक साइकिल खरीदी है। उसने दुकान वाले को दो नोट 2000 के और दो नोट 500 रुपए के दिए। तो बताइए दुकान वाले ने उसे कितने रुपए वापस लौटाए? तो यानी कि अब राकेश ने साइकिल कितने रुपए की खरीदी है? चार हजार नौ सौ और पचास रुपए की। अब राकेश ने दुकानदार को पैसे कितने दिए हैं? तो दो नोट तो दिए हैं 2000 के और दो नोट दिए हैं 500 के। तो सबसे पहले हम लिख लेते हैं कि राकेश ने जो कुल पैसे दिए वो कितने हैं। देखो दो नोट है 2000 के, यानी बच्चों दो गुणा दो हजार, ठीक है, दो गुणा दो हजार प्लस बच्चों दो नोट कितने हैं पांच सौ पांच सौ के, तो दो गुणा पांच सौ, ठीक है बच्चों। तो देखो बच्चों दो का गुणा दो से होगा तो चार और पीछे तीन जीरो यानी कि चार हजार प्लस दो का गुणा पांच से तो बच्चों दस और पीछे दो जीरो, तो चार हजार और एक हजार बच्चों जोड़ करेंगे तो कितना आ जाएगा पांच हजार रुपए। ये किसने दिए हैं? ये दिए हैं राकेश ने। किसने दिए हैं? राकेश ने दिए हैं दुकानदार को। कितने दिए हैं? पांच हजार, ठीक है। अब साइकिल की कीमत कितनी थी बच्चों? चार हजार पांच सौ नब्बे रुपए। तो हम क्या करेंगे, पांच हजार में से चार हजार पांच सौ नब्बे को बच्चों घटा देंगे, चार हजार पांच सौ नब्बे रुपए को घटा देंगे तो बच्चों कितना आ जाएगा? ये आ जाएगा बच्चों चार सौ दस रुपए। कितने रुपए? चार सौ दस रुपए जो दुकानदार है वो वापिस राकेश को देगा, क्योंकि राकेश ने चार सौ दस रुपए ज्यादा दिए थे, तो जो दुकानदार है वो वापिस राकेश को चार सौ दस रुपए वापिस देगा। ठीक है बच्चों, आगे बढ़ते हैं प्रश्न संख्या दो।
दिया हुआ है एक पानी की टंकी में 3220 लीटर पानी है। कितना पानी है? 3220 लीटर। उसी टंकी में 999 लीटर पानी को और भरा गया। तो बताइए अब टंकी में कुल कितना पानी है? देखो क्या शब्द आया है, कुल। कुल मतलब जोड़ करनी है। तो बच्चों कुल पानी पहले कितना था? 3220 लीटर प्लस में कितना और भर गया? 999 लीटर। तो बच्चों दोनों की जोड़ करेंगे, कितना आ जाएगा? 4299 लीटर। कितना आ जाएगा बच्चों? 4299 लीटर कुल पानी अब टंकी के अंदर भर गया है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं बच्चों, प्रश्न संख्या तीन दिया हुआ है कि आपके शंकर ने अपने गोदाम के लिए 3275 किलोग्राम चावल, दो किलोग्राम गेहूं और चार किलोग्राम दाल खरीदी है। तो कुल कितने किलोग्राम अनाज खरीदा? जो क्या बोला है, कुल, यानी कि जोड़ करनी है। ठीक है बच्चों, तो सबको हम जोड़ देंगे। तो सबसे पहले कितना है बच्चों? 3275 किलोग्राम प्लस दो हजार सैंतीस किलोग्राम, दो हजार सैंतीस किलोग्राम प्लस बच्चों सात सौ सैंतीस किलोग्राम। इन तीनों को क्या करना है बच्चों? जोड़ना है। तो आपकी जो कुल जोड़ आ जाएगी वो आ जाएगी बच्चों छह हजार उनपचास केजी। कितना जाएगा? छह हजार उनपचास किलो आपका अनाज अब कुल अनाज उसने खरीदा है। ठीक है, ये था आपका बच्चों प्रश्न संख्या तीन। आगे बढ़ते हैं प्रश्न संख्या चार। नीचे दिए गए सवालों को संक्रिया के रूप में लिखकर हल कीजिए। ठीक है बच्चों, हमें जो प्रश्न दिया गया है उसको उचित प्रक्रिया के अंदर लिख के, ठीक है, संक्रिया का मतलब है जोड़ बाकी गुणा भाग, उचित संक्रिया के अंदर लिख के हमें क्या करना है, उसको हल करना है। तो बच्चों देखो, मम्मी के पास 5645 रुपए थे, उसमें से किरण ने किताब खरीदने के लिए 245 रुपए लिए। अब मम्मी के पास कितने रुपए बचे हैं? बचे मतलब बाकी करनी है। तो कुल पैसे कितने थे बच्चों? कुल पैसे थे 5645। इसमें से घटाने कितने हैं बच्चों? 245 जो उसने खर्च कर दिए। तो अब बचे कितने बच्चों? अब इसमें से इसको हम घटाएंगे तो देखो बच्चों, पांच में से पांच गया तो जीरो, चार में से चार गया तो बच्चों जीरो, छह में से दो गया तो चार और पांच में से जीरो गया तो पांच, यानी कि पांच हजार चार सौ रुपए अब बचेंगे। ठीक है बच्चों, आगे अगला प्रश्न है, पापा के पास सत्ताईस सौ नब्बे, दो हजार सात सौ नब्बे रुपए थे, उसमें से मंजू ने कॉपी खरीदने के लिए कुछ रुपए ले लिए। पापा के पास अब 1860 रुपए बचे हैं, तो मंजू ने कॉपी खरीदने के लिए कितने रुपए लिए थे? तो यहां पर भी हम क्या करेंगे बच्चों, कुल पैसे कितने थे? 2790। अब कितने बचे हैं? 1860।
तो इसमें से इसको घटा देना है। तो बच्चों जीरो में से जीरो गया तो जीरो, नौ में से छह गया तो बच्चों तीन, सात में से आठ, तो बच्चों सत्रह में से आठ गया तो नौ, और बच्चों एक में से एक गया तो जीरो, यानी कि बच्चों कितने रुपए बचे अब? नौ सौ तीस रुपए हैं वो मंजू ने कॉपी खरीदने के लिए लिए थे। कितने रुपए? नौ सौ तीस रुपए मंजू ने कॉपी खरीदने के लिए लिए थे। ठीक है बच्चों, अगला प्रश्न, घर में कुछ रुपए रखे थे, उनमें से नंदू ने कॉपी और पेन खरीदने के लिए तीन सौ बीस रुपए लिए। घर में अब कितने पैसे बचे हैं? सौ बीस सौ साठ। तो घर में कुल कितने रुपए रखे थे? दोनों की क्या करनी है? जोड़ करनी है। तो बच्चों चौबीस सौ साठ प्लस का तीन सौ बीस, ठीक है, दोनों की जोड़ कर देंगे। तो बच्चों अगर आपको ऐसे जोड़ समझ में नहीं आ रही है तो आप ऐसे भी कर सकते हैं, ठीक है। अगर आपको डायरेक्ट समझ में नहीं आ रही है तो ऐसे आप कर सकते हैं। जीरो का जीरो, छह और दो आठ, चार और तीन सात और दो का दो, यानी कि बच्चों सत्ताईस सौ अस्सी रुपए कुल घर के अंदर रखे थे। ठीक है बच्चों, आगे बढ़ते हैं। प्रश्न संख्या पांच क्या दिया हुआ है बच्चों? चार अंकों की सबसे बड़ी संख्या, कितने अंकों की? चार अंकों की क्या होती है? नौ हजार नौ सौ निन्यानवे। ठीक है, और तीन अंकों की सबसे छोटी, तीन अंकों की सबसे छोटी क्या है बच्चों? एक हजार। इन दोनों की क्या करनी है? जोड़ करनी है। ठीक है, योगफल में से तीन अंकों की सबसे बड़ी संख्या घटानी है, तो इन दोनों की क्या करनी है बच्चों? जोड़, और फिर इसमें से किसको घटाना है? तीन अंकों की सबसे बड़ी संख्या यानी कि नौ सौ निन्यानवे, इसको क्या करना है? घटाना है। तो बच्चों नौ नौ हजार नौ सौ निन्यानवे, इसमें से किसको जोड़ना है? पहले एक हजार को जोड़ना है और फिर एक हजार में से नौ सौ निन्यानवे को कम करना है। तो बच्चों देखो एक हजार में से नौ सौ निन्यानवे जाएगा, कितना बचेगा? एक। तो बच्चों नौ हजार नौ सौ निन्यानवे प्लस में एक, क्योंकि देखो बच्चों एक हजार में से नौ सौ निन्यानवे जाएगा, कितना बचेगा? एक बचेगा। तो इस दोनों की जो कुल जोड़ है नौ हजार नौ सौ निन्यानवे प्लस एक, कितना हो जाएगा बच्चों? दस हजार। ठीक है, यही आपका बच्चों क्या है? उत्तर है। तो इस प्रकार बच्चों हमने आपके गणित विषय के कार्यपत्रक छह को बहुत अच्छे से हल कर दिया है। उम्मीद करता हूं सभी प्रश्नों के उत्तर आपको अच्छे समझ में आए होंगे। तो क्लास देखने के लिए आप सभी को धन्यवाद। यदि आपको मेरी क्लास और मेहनत पसंद आई है तो फिर लाइक, कमेंट, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। आज के लिए इतना ही। जय हिंद, जय भारत।